एक ही प्रोडक्ट बार बार लॉंच करने की चक्कर में कॉंग्रेस की दुकान ताला लगने की नौबत आ गई देश के लोक्तंत्र के लिए परिवार वादी राजनीती परिवारिक पार्टियों की राजनीती यह हम सब की चिंता का विशे होना चाहिए कॉंग्रेस एक परिवार में उलज गई है देश के करोड़ों परिवार के आकांशाएं और उपलब्दियां वो देख पाही नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तैयारी नहीं है आज विपक्ष की जो हालत होगी ना इसकी सबसी दोसी कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा आउसर मिला और दस साल कम नहीं होते हैं लेकिन दस साल में उस दाईत्व को निभाने में भी वे पुरी तरह विफल गए हैं और जब खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है उनको भी उभरने नहीं दिया क्योंकि फिर मामला और गड़बड़ हो जाएं इसलिए हर बार यह करते रहें कि और भी विपक्ष जी जो तेजस भी लोग है उनको दबा दिया जाए हाउस में कई यंग हमारे मान्य सामसद गण है उत्सा भी उमंग भी है लेकिन अगर वो बोलें उनकी छबी उभर जाएं तो शायद किसी की छबी बहुत दब जाएं उस चिंता में इस यंग जंद्रेशं को मोका न मिले हाउस को ही चलने नहीं दिये गए अन्य एक प्रकार से इतना बड़ा नुक्सान कर दिया है खुद का भी विपक्ष का भी सांसद का भी और देश का भी और इसलिए और मैं हमेशा चाहता है कि देश को एक स्वस्त अच्छे विपक्ष की बहुत जरुद है कि देश ने जीतना कि परिवारबाद का खामियाजा उठाया है और उसका खामियाजा खुद कॉंग्रेस ने उठाया है कि अब अधिर बाबु की हाला दम देख रहे हैं बनना ये समय था संसद में रहने का लेकिन परिवारबाद कि सेवा तो कड़ी पड़ती है आदेने अधिक जी अब हालत देखिए हमारे खरगे जी इस सदन से उस सदन सिफ्ट हो गए और गुलाब नभी जी तो पार्टी से ही सिफ्ट कर गए ये साब परिवारबाद के भेंट चड़ गए एक ही प्रोडक्त बार बार लांच करने की चक्कर में कॉंग्रेस की दुकान ताला लगने की नौबत आगए और ये दुकान हम नहीं कह रहे हैं आप लोग कह रहे हैं अब लोग कहते हैं दुकान फोली हैं सब जगह भी फोलते हैं दुकान को ताला लगने की बात आगए यहां हमारे दादा अपनी आदत छोड़नी पाते हैं वहां से बैठ बैठे कॉमेंट कर रहे हैं परिवारबाद की हम किस परिवारबाद की चर्चा करते हैं अगर किसी परिवार में अपने बल्गूते पर जन समर्थन से एक से अधिक अनेक लोग अगर राजनीतिक छेत्र में भी प्रगदी करते हैं उसको हमने कभी परिवारबाद नहीं कहा है हम परिवारबाद की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को प्रात्विक्ता देती है जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोग ही करते हैं वो परिवार बात है ना राजनाजी की कोई पुल्टिकल पार्टी है ना अमिशाह की कोई पुल्टिकल पार्टी है और इसलिए जहां एक परिवार तो पार्टियां लिखी जाती है वो लोग तंत्र में उचित नहीं ह लोग तंत्र में पार्टी अने एक परिवार के दस लोग राजनिती भाए कुछ बुरा नहीं है हम तो चाहते हैं नवजवान लोग आएं हम भी चाहते हैं एए इसकी चर्चा खरिये हमारे साथ आपके साथ मेरा विशे नहीं है देश के लोग तंत्र के लिए परिवार बादी राजनिती परिवारिक पार्टियों की राजनिती यह हम सब की चिंता का विशे होना चाहिए और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं उसको तो मैं स्वागत करूंगा दस लोग प्रगदी करें मैं स्वागत करूंगा देश में जितनी नई पीड़ी अच्छे लोग आए स्वागत ही होगे हैं पुर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर् अधेन अध्यक जी कॉंग्रेस एक परिवार में उलज गई है देश के करोडों परिवार के आकांग्शाएं और उपलब्दियां वो देख पाही नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तैयारी नहीं है झाल ओज भाइज की तैयारी नहीं है